Hey hello guys, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम चेकआउट करेंगे आपके पर्सन, आपके पार्टनर की current feelings क्या है आपको लेकर, क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त, जानने की कोशिश करेंगे। आपको सिर्फ उस पर्सन को याद करना है, अपने प्यार के ऊपर भरोसा रखना है, भगवान के ऊपर विश्वास रखना है, ये सोचना है कि अभी भी एंजल्स आपके साथ हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, आपको पॉजिटिव रास्ते पर लेकर जा रहे हैं। अगर टूटा हुआ रिश्ता भी है ना तो जुड़ जाएगा, आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको सोच आपकी जो है पॉजिटिव रखनी है। ये general reading है, आ, सभी के साथ रेजोनेट हो जाएगा। ये सभी राशियों के लिए रीडिंग है, यानी कि ऑल ज़ोडिएक साइंस ये रीडिंग में आते हैं, तो सब लोग देख सकते हैं। चाहे आप सिंगल हैं, चाहे आप मैरिड हैं, चाहे आप रिलेशनशिप में हैं, ब्रेकअप हुआ है, डिवोर्स हुआ है, कोई भी इंसान इस रीडिंग को देख सकता है। ये जानने के लिए कि जिससे आपने प्यार किया है वो पर्सन आपके बारे में क्या सोचता है, कैसा है उनका सिचुएशन, ये जानने की कोशिश करेंगे इस रीडिंग में, क्योंकि यूनिवर्स सब कुछ देखता है, ब्रह्मांड देखता है सब कुछ, और चीज़ें फिर आपकी फेवर में आ जाती हैं जब आप प्रे करने लगते हैं, स्पिरिचुअल पर्सन बन, बनते हैं, स्विच वर्ड्स यूज़ करते हैं, स्विच कोड यूज़ करते हैं, मैनिफेस्टेशन यानी कि अपनी भावनाएं आप बार बार यूनिवर्स को बताने लगते हैं, तो वो सच हो जाती हैं। जो सपने हैं ना वो सच्चाई में उतर जाते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे, चेकआउट करेंगे आपके पर्सन क्या चाहते हैं आपसे और क्या है उनकी current feelings. प्लीज़ मेरे वीडियो को अभी लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत से लोग वीडियोस देखते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, लेकिन वीडियोस उन तक नहीं पहुंचती है, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं ना तो उसके बाजू में एक बेल होता है, बेल का सिंबल, वो दबाइए और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो आप तक पहुंच जाएगा, नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आ जाएगा, फिर आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस मिल सकता है। तो चलिए चेकआउट करते हैं क्या है आपके पर्सन की current feelings, क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त आपको लेकर, क्या चाहते हैं इस रिश्ते में वो, और क्या होगा आगे इस रिश्ते में। अगर रिश्ता टूटा भी है तो भी हम जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ऐसा लगता है ना आप दोनों में प्यार बहुत ज़्यादा है और अगर कुछ भी हुआ है तो वो टेम्पररी है। जैसे कि रात आती है तो हम इंतज़ार तो करते हैं ना कि दिन भी आएगा, कल मुझे ये करना है वो करना है। तो ऐसे आपने सपने देखे हैं इस पर्सन के साथ ज़िंदगी भर के, तो वो सच हो जाएंगे, अधूरे नहीं रहेंगे। नाराज़ मत होइए प्लीज़, पॉजिटिव रहिए और इस रीडिंग को देखिए, आपको गाइडेंस भी मिल जाएगा और पॉजिटिव भी हो जाएंगे। एंजल्स और डिवाइन प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स और डिवाइन प्लीज़ गाइड करें।
एंजल्स और डिवाइन प्लीज़ गाइड करें। जो भी व्यूवर्स इस वीडियो को देख रहे हैं उनको एक्यूरेट गाइडेंस मिल सके। बहुत ही एनर्जी आपकी स्ट्रांग लगती है जिसमें कार्ड्स में फील हो रही है किसी की एनर्जी। तो सबसे पहला जो कार्ड आया है वो है queen of wands. Next card यहाँ पर आया है एट ऑफ कप्स। नेक्स्ट यहाँ पर द लवर्स। नेक्स्ट यहाँ पर पेज ऑफ स्वोर्ड्स। नेक्स्ट यहाँ पर पेज ऑफ कप्स। नेक्स्ट यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स। और भी थोड़े कार्ड्स लेंगे, चेकआउट करेंगे कि क्या हो रहा है, क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन। यूनिवर्स प्लीज गाइड करें, यूनिवर्स प्लीज गाइड करें, यूनिवर्स प्लीज गाइड करें। The sun, ten of pentacles और बॉटम ऑफ द डेक है द चैरियट। तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं और क्या चाहते हैं आपसे, जानने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर जो एनर्जी ऐसी उठकर आई है ना कि आपके पर्सन आप आपके बिना, या अगर ये रिश्ता अभी कुछ डिस्टेंस है, नो कांटेक्ट है आप दोनों का, बिल्कुल बात नहीं हो रही है, नाराज़गी लगती है मुझे आ, क्योंकि यहाँ पर एट ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। तो ये पर्सन आपसे कह रही है कि थोड़ा सा सब्र करो, मुझे समझ के ले लो, मेरी फीलिंग्स को समझो, क्योंकि मेरा प्यार सच्चा है। ये पर्सन आपको कहना चाहते हैं। अगर इनसे कुछ भी भूल हो गई है तो ये पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि प्लीज़ मेरे को माफ़ करो, क्योंकि इनको अपनी गलती पता चल गई है और ये बहुत दुखी लगते हैं, बहुत सैड लगते हैं। ऐसा लगता है ना कि आपने, इनको लगता है कि आपने इनको अपनी ज़िंदगी से निकाल ही दिया है, छोड़ ही दिया है, ऐसा लगता है। आ, क्यों पता नहीं। ये पर्सन चाहते हैं ना कि आप फिर से इनके ज़िंदगी में आए, क्योंकि लवर्स का कार्ड है, और इनकी ज़िंदगी संवारे, क्योंकि जब से आप चले गए हैं या जब से आपसे नो कांटेक्ट है या जब से ये रिश्ता टूटा है किसी भी वजह से, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान मुझे लगते हैं। और ऐसा भी है ना कि अग, ये आपको अपने दिल में रखे हुए हैं, दिल से नहीं निकाला है। भले आप फिजिकली एक दूसरे से दूर हो सकते हैं, लेकिन दिल से कैसे कोई निकाल सकता है? ऐसा कभी हुआ नहीं है कि किसी का दिल चिर के हमने किसी इंसान को निकाला, ये हो ही नहीं सकता है।
तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स मुझे ऐसी लगती है ना कि ये पर्सन भूल, भूलना भी आपको नहीं चाहते, ना ही भूल सकते हैं और ना ही आपको कभी ये तकलीफ देना चाहते हैं। इनसे कुछ ना कुछ गलती हुई है आप दोनों के बीच, ऐसा लगता है कुछ ना कुछ झगड़ा हुआ होगा या फिर कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग मुझे दिखाई देती है, या फिर इनका कंडीशन, इनकी स्टेबिलिटी कुछ खास नहीं होगी, इनके पास पैसे की कमी होगी या अच्छा घर नहीं होगा, इसलिए आपने रिश्ता रिजेक्ट किया होगा, ऐसा भी हो सकता है। आ, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जी आई है ना, ऐसा लगता है कि आ, बहुत कुछ चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती हैं, बहुत कुछ सिचुएशंस है। जैसे कि क्वीन ऑफ वैंड्स की एनर्जी सबसे पहले आई थी, तो ऐसा लगता है कि इनकी माँ को या इनकी चाची को, इनकी बड़ी बहन को आपका रिश्ता पसंद नहीं, ऐसा हो सकता है। और ये पर्सन दुखी होए, हो गए जिसके वजह से, क्योंकि ये अपनी माँ को दुखी नहीं करना चाहते, आपके फैमिली को दुखी नहीं करना चाहते, अपने फैमिली को दुखी करके आपको अपनाना नहीं चाहते। ये मेन बात है जिसके वजह से लगता है ना आप दोनों में डिफरेंसेस आ गए हैं। किसी ना किसी वजह से कोई तो आप दोनों के बीच आया है और जिसके वजह से आपके पर्सन आपसे दूर जा रहे हैं, ऐसा मुझे दिखता है। लेकिन ये पर्सन ना बहुत दुखी है, आपसे दूर नहीं जाना चाहते, आप आपसे तो कभी भी दूर नहीं जाना चाहते, ये मतलब ये रिश्ता ख़त्म नहीं करना चाहते, ना ही आपको छोड़ना चाहते हैं। लेकिन इनकी मजबूरी है और ये चाहते हैं, ये आपको बताना चाहते हैं कि प्लीज़ मेरे को समझ लो, थोड़ा सा वक्त दे दो, मुझे छोड़कर और किसी के साथ या और आ, किसी रिश्ते को प्लीज़ यस मत कहना, किसी रिश्ते को हाँ मत कहना और मूव ऑन मत करना, ऐसा कहने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा स्ट्रांगली यहाँ पर लगता है। यहाँ पर लगता है ना ये पर्सन थोड़े से इमैच्योर लगते हैं मुझे, थोड़ा सा बचपना हो सकता है। ये पर्सन की उम्र ना आ, मुझे लगता है 25 साल से तीस साल के बीच हो सकते हैं, 25 से 32 साल, 25 टू 32 इयर्स के बीच में हो सकते हैं ये पर्सन की एज या आपकी एज हो सकती है। थोड़ा सा बचपना है, इतने भी मैच्योर नहीं है ये पर्सन, और ये चाहते हैं कि आप इनके लिए रुके, मूव ऑन ना करें। आज स्ट्रॉन्ग मैसेज आपके लिए पर्सन की तरफ से यही लगती है कि प्लीज़ मेरा वेट करो, मैं कुछ ना कुछ रास्ता निकालूंगा या निकालूंगी और हम दोनों का मिलन फिर से हो जाएगा। अगर अभी आप सैड हैं और ये पर्सन आपसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब यही है कि ये फंस चुके हैं किसी सिचुएशन में, या फिर ये रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर ऐसा है ना कि आपने कहा होगा कि जब आप एक सही डिसीजन पर पहुंचेंगे तभी मेरे सामने आना, ऐसी भी बात यहाँ पर दिखाई देती है। यानी कि जब तुम मेरे, मेरे साथ शादी करने के लायक हो जाओगे या फैसला करोगे तभी मेरे सामने आ जाना, ऐसा भी कुछ हो सकता है। इसलिए ये डिफरेंसेस आप दोनों के बीच लगता है। यहाँ पर मुझे आप दोनों का डिवाइन कनेक्शन भी दिखाई देता है क्योंकि लवर्स का कार्ड आया है। नंबर सिक्स आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी है। ये आपकी बर्थ डेट हो सकती है या फिर आपके पर्सन की बर्थ डेट हो सकती है या फिर पंद्रह भी हो सकती है आपकी बर्थ डेट या आपके पर्सन की बर्थ डेट पंद्रह भी हो सकती है। यहाँ पर ऐसा भी लगता है ना कि आने वाले दिनों में सन का कार्ड और टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है। दोनों ये दोनों कार्ड ना कंप्लीशन बताता है। बहुत अच्छी चीज़ें आपकी फेवर में होते हुए मुझे नज़र आ रही है। आ, सब कुछ होगा आपके आपके पास, जैसे कि एक हैप्पी फैमिली का सपना आपने देखा है इस पर्सन के साथ, वो पूरा होते हुए मुझे नज़र आ रहा है। सभी चीज़ें होंगी जैसे घर, गाड़ी, बंगला, बच्चे, एक हैप्पी फैमिली, हंसती खिलती फैमिली, ये आपका सपना है पहले से इस पर्सन के साथ, वो पूरा होते हुए मुझे नज़र आ रहा है क्योंकि यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन इस पर्सन की साइन हो सकती है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी हो सकती है साइन आपके पर्सन की, ऐसा स्ट्रांगली मुझे महसूस हो रहा है। यहाँ पर ऐसा भी लगता है ना आ, कि ये पर्सन ना आपके साथ एक बहुत अच्छा फ्यूचर चाहते हैं, यानी कि आप लकी हो सकते हैं इस पर्सन के लिए। जब से आप इनको मिले हैं ना, चीज़ें बहुत अच्छी हो गई, जैसे कि ये पर्सन को प्रमोशन मिला होगा, सैलरी में इंक्रीमेंट मिला होगा, एक अच्छी पोस्ट इनको आ, मिली होगी, या फिर इनका जो सपना है वो कुछ ना कुछ पूरा हुआ होगा, क्योंकि आप लकी हैं इस पर्सन के लिए। मतलब आप दोनों का जो कनेक्शन है ना वो बहुत स्ट्रांग है। यानी अगर आप इस पर्सन की ज़िंदगी में रहते हैं या इनके साथ आपकी शादी हो जाती है तो ये पर्सन की तो तकदीर ही बदल जाएगी, ऐसा मुझे लगता है। और स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स यहाँ पर है कि आपके पर्सन आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं। पॉजिटिव कार्ड है। नंबर नाइनटीन आपके लिए लकी हो सकता है, नंबर एट आपके लिए लकी हो सकता है। सन की एनर्जी है, सूर्य देव की एनर्जी है, सूर्य देव का आशीर्वाद है। अगर इस रिश्ते में कुछ भी प्रॉब्लम है तो सुबह सुबह आपको सूर्य देव को पानी देना चाहिए, आ, ऐसा मुझे लगता है। तो ये रिश्ते में ना आ, कुछ ना कुछ बदलाव आप देखेंगे, जल्द आ, ये रिश्ते में सुधार आप देख सकेंगे, एक पॉजिटिव डिफरेंस आपको नजर आएगा अगर आप सूर्य देव को पानी चढ़ाते हैं, सुबह सुबह पानी देते हैं तो आ, आप देखेंगे बदलाव आ जाएगा इस रिलेशनशिप में। ये रेमेडी आप संडे के दिन कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है, ऐसा मुझे लगता है। आ, और नेक्स्ट यहाँ पर ऐसा लगता है चैरियट का कार्ड आया है, ये भी मेजर अरकाना का कार्ड है। और मेजर आर्काना की यहाँ पर तीन कार्ड्स आए हुए हैं। लवर्स का कार्ड आया है, सन का और चैरियट का, यानी कि पावरफुल एनर्जी है। और तीनों कार्ड्स ये बताते हैं ना कि आपका रीयूनियन, लवर्स तो 101% आपका रीयूनियन हो सकता है, ये आपके डेस्टाइन पार्टनर हो सकते हैं। डेस्टाइन पार्टनर का मतलब होता है कि ऑलरेडी आपके तकदीर में लिखा हुआ है, डेस्टिनी में लिखा हुआ है, आपके तकदीर में जो लिखा है ना वो कोई नहीं मिटा सकता है। तो ये पर्सन आपके आ, साथ ही शादी करेंगे, आपके साथ ही ये संसार बसाएंगे, ऐसा मुझे स्ट्रांगली महसूस हो रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एंजल्स की ब्लेसिंग्स भी आपके ऊपर हैं। तो ये रिश्ता ऊपर से बनाया हुआ है जिसे कोई नहीं तोड़ सकता। भले अभी कुछ हालात ऐसे हैं कि आप दोनों में नो कांटेक्ट हो सकता है या फिर नाराज़गी हो सकती है या फिर आपको लगता होगा ये पर्सन ने धोखा दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। आपसे बिछड़ कर ये पर्सन ना दुखी लगते हैं। ऐसे भी लगता है ना इनको, अगर इनके घर के लोग नहीं मान रहे हैं इस रिश्ते को, इनको लगता है घर से भाग जाऊं, ऐसी फीलिंग्स यहाँ पर है, क्योंकि एट ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर है। आ, तो यहाँ पर ऑल ज़ोडिएक साइंस है, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, और उसके बाद यहाँ पर स्कॉर्पियो साइन है, कैंसर है, पाइसिस है, सभी साइंस उठकर यहाँ पर आए हुए हैं। और नेक्स्ट ऐसा भी लगता है यहाँ पर जैसे कि ये पर्सन ना एक सही डिसीजन करने वाले हैं, इनमें नॉलेज है, पावर है, सब कुछ है, लेकिन ना इमैच्योर लगते हैं, यानी कि थोड़ी छोटी है, इनकी उम्र थोड़ी कम है, तो नादानपन थोड़ा सा हो सकता है। आ, ऐसा भी लगता है ना इनको समझ है क्या सच है, क्या झूठ है, क्या अच्छा है इनके लिए, क्या बुरा है, ये सब समझ है इस पर्सन के बारे में। इतना ही है ना कि सही वक्त आने पर ये डिसीजन लेंगे। इसलिए आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं ना कि मेरे लिए रुको, वेट करो, मैं कुछ ना कुछ कर करूँगा या करूँगी आ, इस रिश्ते को बचाने के लिए या फिर इस रिश्ते को आगे लेकर जाने के लिए। ये चाहते हैं कि आप इनका इंतज़ार करो, ये आना चाहते हैं वापस आपके पास या आपके साथ ही ये रिश्ता देखते हैं स्ट्रांगली, ऐसा मुझे लगता है। आ, तो सेवन नंबर भी आपके लिए लकी हो सकता है, सात नंबर लकी हो सकता है, आपकी बर्थ डेट हो सकती है, ऐसा भी लगता है। यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि मुझे नेक्स्ट जो दिखाई देता है वो है कि ये पर्सन ना दिल से आपको अपनाना चाहते हैं, मतलब ये खोना नहीं चाहते आपको, मतलब ये दूसरे के साथ आपको देखकर ना दुखी हो जाएंगे, इनका दिल टूट सकता है या कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी स्टेप उठा सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। मतलब आपसे दूर होना ये सोच भी नहीं सकते ये पर्सन, सपने में भी नहीं सोच सकते कि आप इनसे दूर चले गए हैं या फिर आपने इनसे नाता तोड़ा है। यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, जैसे कि ना आपको जकड़ के, आपको पकड़ के, आपके आपको ना दिल में छुपा कर रखना चाहते हैं ये पर्सन, ऐसी यहाँ पर स्ट्रांग वाइब्स हैं। एक नई शुरुआत भी यहाँ पर दिखाई देती है, ये रिश्ते में ना एक नई शुरुआत हो जाएंगी।
और ये रिश्ता अच्छे मुकाम तक जाएगा ज़रूर। लेकिन यहाँ पर मुझे इंतज़ार भी दिखाई देता है, थोड़ा सा वेट करना होगा, क्योंकि इस वक्त आपके पार्टनर यही कहना चाहते हैं कि इस वक्त मैं थोड़ा सा प्रॉब्लम में हूँ या थोड़ी सी कठिनाइयों का सामना मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो आप थोड़ा सा वेट करो, थोड़ा सा इंतज़ार करो। इतना सब कुछ आपने झेला है तो थोड़ा क्या आप मेरे लिए रुक सकते हो। ये आज आपके लिए सवाल है आपके पार्टनर की तरफ से, और मुझे उम्मीद है कि आपका प्यार भी सच्चा है और आप इंतज़ार करने के लिए रेडी ही होंगे। तो आज के रीडिंग में ओवरऑल एनर्जी अच्छी आई है। आ, यही है कि आपको थोड़ा सा वेट करना है, पेशेंस रखना है। तो आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you for watching, thank you all of you, God bless you, thank you angels, thank you universe.